हेलो स्टूडेंट्स, देखो प्रीवियस लेक्चर में अपन ने एक टेबल ड्रॉ करी थी, उसमें क्या था, कुछ स्पेसिफाइड एंगल्स के लिए sine, cosine, tangent, cotangent, secant और कोसिकेंट निकाल रहे थे। क्लियर? तो देखो उसमें क्या था, साइन जीरो की वैल्यू जीरो होती है, साइन थर्टी की one by two, sine forty five की one by root two, sine sixty की root three by two, sine ninety की वन, साइन कॉस जीरो की वन, कॉस थर्टी की रूट थ्री बाई टू। ऐसा अपन ने ये टेबल पूरी ड्रॉ करी थी। मीन हर एक कुछ मतलब सॉरी हर एक नहीं, कुछ एंगल्स के लिए वैल्यू होती है। ठीक है, अब आप बच्चे आप सोचोगे कि सर इससे ज़्यादा एंगल के लिए भी वैल्यू होती है। हाँ डियर, होती है। क्लियर है ना। तो वो ज़्यादा एंगल्स के लिए जैसे 90 से ऊपर one twenty, one fifty, one eighty, two one zero है ना, ऐसे भी वैल्यूज़ होती है, बट वो अपन डिस्कस नहीं करते, वो आप इलेवेंथ में जाकर ट्रिग्नोमेट्री में पढ़ोगे। क्लियर? ठीक है, यहाँ पे कुछ चीज़ें मैं एक बता देता हूँ। इसको अपन जीरो तो जीरो ही लिखते, इसको अपन एक और नाम लिखते पाई बाई सिक्स। अब ये क्या होता है मैं अभी बता दूंगा। ये होता है dear pi by four, clear है ना, ये होता है पाई बाई थ्री और ये होता है पाई बाई टू। अब ये क्या है सर, ये एंगल तो ना डिग्री में होता है, ये pi by two, pi by three, ये क्या होता है? ठीक है, तो देखो बेटा एक और होता है एंगल इन रेडियन। रेडियन में भी एंगल होता है, क्लियर, रेडियन में भी एंगल होता है। एक तो डिग्री सॉरी यूनिट जो एंगल की होती है वो डिग्री होती है, एक आपकी होती है रेडियन। क्लियर, एक इसका मैं कन्वर्जन भी बता दूंगा। एक्चुअल में रेडियन क्या होता है, रेडियन ये होता है कि जैसे आप यहाँ से एक सर्कल पूरा घूम जाओ तो मतलब होता है two pi radian, two pi radian. Clear, तो मीन ऐसा बोल सकता हूँ two pi radian equal to three sixty degree. ठीक है, सिंपल सी बात। तो मतलब pi radian equal to one eighty degree है ना। मतलब ऐसा बोल सकते हो पाई की जगह क्या लिख सकते हो, वन एट्टी डिग्री। ठीक है, ऐसा नहीं है बेटा वैल्यू पाई की वन एटी होती है बाई, बट जब पाई को कन्वर्ट करोगे, कन्वर्ट करोगे तो वन एटी डिग्री लिख सकते हो पाई की जगह। ठीक है, तो आपको बोला पाई बाई थ्री कितना होगा डिग्री में निकालो, तो पाई की जगह वन एटी डिग्री रख लो, अपॉन थ्री कर दो, तो ये आ गया सिक्सटी। क्लियर? ठीक है, सिमिलरली बोला पाई बाई टू कितना होगा, तो पाई की जगह वन बाई एटी रखा, अपॉन टू रखा तो नाइन्टी डिग्री। बेटा कभी कभी ये क्वेश्चन NTSE में ऐसा पूछ लिया जाता है, जैसे ऐसा बोल जाता जाता है साइन पाई बाई थ्री की वैल्यू बताओ। अब पाई बाई थ्री बच्चे को नहीं पता है तो वो कैसे निकालेगा, तो पाई बाई थ्री की वैल्यू क्या होती है डिग्री में, पाई की जगह वन एटी रख लो, अपॉन थ्री करोगे तो सिक्सटी डिग्री आ जाएगा। ठीक है, similarly pi by six, pi by four और पाई बाई टू ये होता है, है ना। जीरो का तो जीरो ही होता है। ठीक है, और उल्टा कन्वर्जन करना चाहते हो तो भी कर सकते हो।
ठीक है, जब वो बोला, मेरे को बोला है कि 45 डिग्री मतलब रेडियन में कितना होता है, ठीक है, रेडियन में बताओ, क्लियर। ठीक है, तो देखो इसमें ऐसा लिख सकते हो, यहाँ से 1 डिग्री इक्वल टू कितना होगा, pi upon 180 radian. Clear, 180 को इधर भेज दूँ तो एक डिग्री का मतलब पाई बटा पाई अपॉन 180 रेडियन, तो आपको 45 निकालना है तो 45 into pi upon 180। Clear, तो ये कट जाएगा, यहाँ से आप कैंसिल आउट कर दो तो ये कटेगा टू, फोर टाइम्स कटेगा तो पाई बाई फोर आ गया। Clear, mean pi by forty, ये आपका एक फैक्टर होता है, ऐसा बोल सकते हो। पाई बाई एटी से वन एटी से क्या कर दो, मल्टीप्लाई कर दो तो डिग्री किसमें बदल जाएगा, रेडियन में। ठीक है, तो ये थोड़ा सा आपका एंगल इन रेडियन बोल दो या फिर radian to, radian to degree में कन्वर्जन है, इसको ऐसा लिख लो, radian to degree conversion, interchange दोनों में ही, मतलब रेडियन का डिग्री और डिग्री का रेडियन। क्लियर, ये degree to radian, radian to degree, ये कन्वर्जन है, वैसा ही बोल सकते हो रेडियन टू डिग्री वाला। ठीक है, तो सिंपल सा है, जब, अ, पाई बाई टू कुछ ऐसा दे रखा है तो पाई की जगह 180 डिग्री पुट, पुट कर दो, और डिग्री टू रेडियन निकालना है तो पाई अपॉन 180 से मल्टीप्लाई कर दो। और ये सबसे मेन इंपॉर्टेंट फंडा है ये वाले, ये आपको आता है तो कोई भी क्वेश्चन निकाल दोगे, कोई भी तकलीफ नहीं होगी आपको। क्लियर, ठीक है, चलो अब मूव करते हैं आगे। अब देखो मैंने आपको ये बताया था कि साइन 30 की वैल्यू होती है, 40 की होती है, 60 की होती है, ये कैसे आती है वो निकालने की ट्राई करते हैं। क्लियर, अब देखो 30 डिग्री एंड 60 डिग्री इनके लिए, ठीक है, ये 30 डिग्री और 60 डिग्री के लिए, 30 degree and 60 degree, for only 30 degree और 60 डिग्री, इनके जितने भी प्रूव है, मतलब साइन 30 की वैल्यू क्या होगी, कॉस 30 की, tan 30, cot, sec, cosec 30, सबके 30, सिमिलरली 60, साइन 60, कॉस 60, सेक 30, 60 सबके लिए। ठीक है, इसको प्रूव करने के लिए अपन लेते हैं इक्विलैटरल ट्राइंगल। ठीक है, अपन एक इक्विलैटरल ट्राइंगल लेते हैं। ठीक है, तो डियर मैं एक इक्विलैटरल ट्राइंगल ले लेता हूँ आपके लिए। ठीक है, मैंने बोल दिया कि इनके जो भी प्रूव है जितने भी, इसमें एग्जाम में आता है ज्योमेट्रिकली प्रूव करो कि, अ, साइन 60, अ, इसका ये हो गया प्रूव that, ज्योमेट्रिकली बोले कुछ भी बोल दे, prove that tan 60 equal to root three या फिर tan 30 equal to one by root three. ठीक है, ये दोनों में से कुछ भी पूछे आपको तो उसके लिए अपने को यही काम करना है। ठीक है, अब मैंने क्या किया, एक राइट एंगल, एक ट्राई ये लिया अपना इक्विलैटरल एंगल, यहाँ से एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर देता हूँ। क्लियर, ठीक है, अब जो भी है ये परपेंडिकुलर ड्रॉ ये 90 डिग्री होगा डियर। मैं इसके साइड इस बार टू ए मान लेता हूँ, क्या मान लेता हूँ, टू ए, ठीक है, टू ए मान। टू ए क्यों माना, क्योंकि ये दोनों आधी इक्वल होगी, तो ये डियर ए होगी और ये भी ए होगी, ठीक है सर, सही है यहाँ तक तो। अब देखो ये एंगल 60 होता है, ये भी 60 होता है। अब डियर जो परपेंडिकुलर होता है इक्विलैटरल के कंडीशन में, इक्विलैटरल ट्रायंगल की कंडीशन में परपेंडिकुलर, एंगल बाइसेक्टर, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर सब यही होता है, मतलब ये एंगल बाइसेक्टर भी होगा। तो ये डियर कितना होगा 30 डिग्री, और ये भी कितना होगा 30 डिग्री होगा, 30 डिग्री, और ये भी 30 डिग्री। क्लियर, ऐसा कुछ होगा। इसको डी मान लेता हूँ। अब मैं क्या करता हूँ, इस साइड वाले एक ट्रायंगल को मैं साइड से निकाल के इधर ला, ले आता हूँ, अपन उसके बारे में देखेंगे बस सिंपल सा। क्लियर, जैसे ये है ए डी सी, ये कितना है डियर 60 डिग्री, ये कितना है 90 डिग्री, ठीक है, ये आपका ए है, ये आपका टू ए है। तो बताओ ए डी निकाल सकते हो क्या, तो ए डी का स्क्वायर किसके इक्वल होगा dear, A C square minus D C square. तो ये आ जाएगा dear four A square A D square equal to four A square minus A square. तो ये A D square equal to आ जाएगा थ्री ए स्क्वायर। तो ए डी इक्वल टू कितना आ जाएगा डियर, रूट थ्री ए। मतलब आपको ए डी कितना मिल गया, रूट थ्री ए। तो ये डियर मिला रूट थ्री ए। क्लियर, ये आपका 60 डिग्री था, क्लियर, अच्छा 30 डिग्री। अब मेरे को सपोज निकालना है टेन थर्टी, ठीक है, देखो टेन का फॉर्मूला क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन बेस। अब बताओ जब मेरे को टेन थर्टी निकालना है ये, तो इसके लिए, इसके लिए परपेंडिकुलर ये होगा, ठीक है, तो परपेंडिकुलर क्या होगा आपका डीसी, और बेस क्या होगा ए डी। तो डीसी कितना है dear, A upon root three A, तो ए से ए उड़ा गया, तो आपका बना one by root three. Clear, तो वन बाई रूट थ्री आया। सिमिलरली मेरे को सपोज टेन सिक्सटी निकालना होता तो टेन का फॉर्मूला तो यही होता है perpendicular upon base, but 60 के केस में परपेंडिकुलर कौन हुआ आपका ए डी, तो ए डी अपॉन डी सी। तो ए डी कितना था dear, root three A upon A, तो ए से कैंसिल आउट हो गया तो रूट थ्री, तो आपका रूट थ्री आएगा। रूट यही प्रूव करना था। और आप टेबल भी देखोगे ना बेटा तो टेबल भी यही है थर्टी के, ओहो ओहो शिट शिट शिट, अच्छा इसमें गड़बड़ कर ली, अच्छा ये अच्छा सही है ना, थर्टी में वन बाई रूट थ्री और ये रूट थ्री, ठीक है सही है। अब सपोज मेरे को बोलता है कि साइन सिक्सटी निकालो, तो साइन सिक्सटी का फॉर्मूला होता है परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस, तो परपेंडिकुलर कितना होता है रूट थ्री ए और हाइपोटेनियस टू ए, तो ए से ए कट जाता है रूट थ्री बाई टू हो जाता है। सपोज मेरे को पूछता है कि कॉस थर्टी सिक्स थर्टी पूछता कॉस थर्टी, तो होता है बेस अपॉन हाइपोटेनियस, तो बेस कितना है यहाँ पे थर्टी के लिए ये परपेंडिकुलर है बेस है, ठीक है, तो ये परपेंडिकुलर ये बेस हो गया। मतलब सिंपल सी बात बोलूँ ना आपको, थोड़ी सी इसको डिटेल में बताना चाहो तो आपको ऐसा बोल सकता हूँ, मैं थोड़ा सा इधर ले लेता हूँ इनको, वही बात वो जो एंगल एक, आ, सिक्सटी डिग्री के लिए बात करूँ मैं, सिक्सटी डिग्री के लिए, सिक्सटी डिग्री के लिए परपेंडिकुलर रहेगा रूट थ्री ए, बेस रहेगा ए, ठीक है। सिमिलरली थर्टी डिग्री के लिए बात करोगे आपका तो परपेंडिकुलर रहेगा ए और बेस रहेगा रूट थ्री, बस ये इतना सा समझना है। और हाइपोटेनियस तो आपका हमेशा टू ए ही रहने वाला है, क्लियर। तो ये था अपना थर्टी एंड सिक्सटी डिग्री के लिए प्रूफ, ये अपना प्रूफ था थर्टी एंड सिक्सटी डिग्री के लिए, क्लियर। तो अब अपन आगे डिस्कस करते हैं थर्टी और सिक्सटी का जितनी भी प्रूफ है किसी के लिए भी पूछे तो आपको यही लेना है, इक्विलेटरल ट्रायंगल, किसके लिए, थर्टी एंड सिक्सटी के लिए। अब बात करते हैं इफ फोर्टी फाइव डिग्री के लिए पूछा जाए तो फोर्टी फाइव डिग्री के लिए लेना है आपको isosceles right angle triangle, right angle triangle, isosceles right angle triangle लेना है। किस केस में आपका डियर, इफ आपको 45 डिग्री के बारे में किसी का भी पूछे, मतलब tan 45 वन, वन होता है, साइन 45 वन बाई रूट टू होता है, कॉसेक 45 रूट टू होता है, किसी के बारे में भी पूछे तो आपको कोई दिक्कत नहीं है, आपको तो बस आइसोसेलेस राइट एंगल ट्रायंगल ले लेना है। सपोज मैंने डियर लिया ए बी सी, आइसोसेलेस में देखो ये दोनों साइड एक दूसरे के इक्वल हो सकती है, तीसरी साइड तो आपकी इक्वल हो ही नहीं पाएगी क्योंकि वो तो हाइपोटेनियस होता है, क्लियर। सपोज ये दोनों इक्वल साइड है, ठीक है, तो देखो इसको मैं ए मान लेता हूँ तो ये भी डियर ये होगा, क्लियर। अब देखो ये अपोजिट वाले एंगल भी सेम होंगे, है ना, तो ये देखो ये 90 है तो ये दोनों सेम होने चाहिए। तो देखो 180 में से 90 तो ये खा गया, अब बचा कितना 90, और ये दोनों इक्वल होने चाहिए क्योंकि इक्वल साइड के अपोजिट वाला एंगल इक्वल होते हैं, तो ये भी 45 डिग्री होगा ये 45 डिग्री, क्लियर। अब देखो यहाँ पे पाइथागोरस थ्योरम लगाता हूँ तो ए सी स्क्वायर इक्वल टू बनता है A B square plus B C square. तो डियर आपका जैसे ए सी स्क्वायर क्या होगा, A B square, A B square, A B square, A B, A B, A B, A B का स्क्वायर यानी A square plus B C का स्क्वायर ए स्क्वायर, तो ए सी स्क्वायर इक्वल टू आ गया डियर टू ए स्क्वायर, तो ए सी इक्वल टू आ गया रूट टू ए, ये आ गया ए सी का स्क्वायर। क्लियर, इतना सा सिंपल सा आपका ए सी स्क्वायर आ गया। अब आपको कोई भी निकालना है वो निकाल दो, ठीक है। तो ये मीन डियर आपके आ गया रूट टू ए। अब मेरे को सपोज, अब देखो कोई भी 45 ले लो, आप ये वाला ले लो, ये वाला ले लो, ठीक है। तो देखो इसमें परपेंडिकुलर आपकी ए ही रहेगी, बेस आपका ए ही रहने वाला, क्योंकि या तो ये परपेंडिकुलर है ये रहेगा, बट दोनों इक्वल है, तो बेस और परपेंडिकुलर इक्वल ही है, और हाइपोटेनियस रूट टू ए, ठीक है। अब सपोज साइन 45 निकालना आपको, क्लियर, तो वो होता है परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस, तो ए अपॉन रूट टू ए, तो ए ए उड़ा गया तो आपका बचा one upon root two, clear. Similarly मेरे को बोला जाए कि टेन फोर्टी फाइव निकाल दो गुरुजी, तो मैं टेन फोर्टी फाइव निकालने बैठ गया, तो परपेंडिकुलर अपॉन बेस, परपेंडिकुलर है आपका ए, बेस है आपका ए, ए ए उड़ा गया तो वन आ गया। बस ऐसे ही सॉल्व करना, किसी भी एंगल के लिए निकाल सकते हो आराम से, इजीली, क्लियर, ठीक है। तो ये आपका था 45 डिग्री, मतलब पहले 30 60, 30 60 में आप इक्विलैटरल ट्रायंगल कंसिडर करते हैं, और जो 45 डिग्री के जितनी भी, अ, ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो है उन सब के लिए अपन isosceles right angle triangle consider करते हैं, क्लियर। हम्म। अब चलो अपन आगे मूव करते हैं। अब बचा है डियर 0 और 45 डिग्री, 90 डिग्री, ठीक है। पहले मैं 0 डिग्री के लिए बता देता हूँ। देखो पहली बात तो ये कि 0 डिग्री कभी होता नहीं है, राइट एंगल ट्रायंगल में 0 नहीं होता है, टेंड टू 0 बोला जाता है, टेंड टू 0 डिग्री, ठीक है। 0 डिग्री के तरफ टेंड हो रहा है, ऐसा कभी एक्चुअल कंडीशन में नहीं होगा। मीन सपोज मैं एक राइट एंगल ट्रायंगल लिया, ठीक है, ए बी सी के लिए 0 के लिए बात करता हूँ, ठीक है, ये 90 डिग्री, ये एंगल थीटा ले लेता हूँ मैं, सपोज इस एंगल को 0 बना लेता हूँ, ठीक है, क्लियर, ठीक है। अब देखो ऐसा, हम्म, इसको ज़ीरो बना लिया मैंने, इसको ज़ीरो है ना। अब देखो मेरे को सपोज साइन थीटा की वैल्यू बताता हूँ तो वो होती है डियर परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस, ठीक है। ये थीटा है तो इसके सामने वाले इसको परपेंडिकुलर बोल देता हूँ, इसको बेस बोल देता हूँ, इसको हाइपोटेनियस, ठीक है। तो देखो मेरा यहाँ पे परपेंडिकुलर कौन है, ए बी, और हाइपोटेनियस कौन सा है, ए सी, क्लियर। अब देखो, अब इसने ये बोला है कि देखो थीटा ज़ीरो कभी नहीं होता है, पहले ये बात बोल रहा हूँ, थीटा टेंड टू ज़ीरो होगा, theta tend to zero, zero की तरफ बढ़ रहा है, ठीक है। थीटा की वैल्यू आपकी ज़ीरो की तरफ बढ़ रही है, ठीक है, ये थीटा है, ठीक है, इधर से, ठीक है, चलो अभी ये है थीटा, ठीक है, ये वाली लाइन यहाँ पे। अब क्या हुआ डियर, है ना, जैसे ही ये लाइन है, यार ये, ये नहीं चाहिए था, ये चाहिए, कौन सेलेक्ट हो रहा है इसमें, ठीक है। जैसे ही ये थीटा ज़ीरो की तरफ टेंड होगा तो ये वाली जो लाइन है डियर, ये वाली लाइन, ये वाली लाइन इससे इधर आएगी, ठीक है। अब जैसे और जीरो होगा, जीरो होता जाएगा तो ये लाइन नीचे आती जाएगी, नीचे आती जाएगी, आती जाएगी, आती जाएगी, आती जाएगी, आती जाएगी, आती जाएगी, एक टाइम ऐसा आएगा कि ये इसके ऊपर कोइंसाइड कर जाएगी, क्लियर। तो मतलब क्या हुआ कि जब ये लाइन जीरो से यहाँ तक, सॉरी, ठीक है, ये ज़ीरो से यहाँ से ज़ीरो तक गई, बन नहीं रहा है क्या, पहले यहाँ पे थी, अरे यार इसको मूव करवाना था अपने को तो यार, नहीं मूव हो ही नहीं रही। हम्म, यहाँ पे थी अपने, ठीक है, ये लाइन यहाँ से मूव करी, यहाँ पे अपना देखोगे आप तो यहाँ पे कुछ एंगल था इसका, ठीक है, थीटा था। अब ये लाइन नीचे आई, नीचे आई, नीचे आई, नीचे आई, नीचे आई, कभी यहाँ आई होगी, कभी यहाँ आई, यहाँ आई, यहाँ आई, यहाँ आई, यहाँ आई। जब ये लाइन एग्जैक्ट यहाँ पे आ गई होगी, ठीक है, यहाँ पे आई होगी, तब जाके थीटा ज़ीरो हुआ होगा। मतलब ये वापस ऐसे ही हो जाती है, ठीक है। मतलब बात आप हल्की सी समझ आओगे कि ये थीटा ज़ीरो होने के लिए क्या होना पड़ेगा। मतलब ये लाइन यहाँ से यहाँ तक मूव करेगी, ये लाइन यहाँ से यहाँ तक मूव करेगी, mean theta tend to zero हो गया। मीन जब आपका थीटा टेंड टू ज़ीरो होगा तो मीन जो ए सी है वो क्या होगा, कोइंसाइड विथ B C, B C के साथ ये झुकती जाएगी, झुकती जाएगी, झुकती जाएगी, इसके ऊपर आ जाएगी बी सी के ऊपर, तब आपका थीटा ज़ीरो होगा। तो इट्स मीन मतलब जब थीटा ज़ीरो होगा तो मतलब ऐसा बोल सकता हूँ कि ए सी आपका बी सी के इक्वल होगा एंड, एंड जो ए बी है वो कोलैप्स हो जाएगा और ए बी आपका क्या हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा। क्लियर। अब देखो थीटा ज़ीरो की तरफ टेंड हुआ तो यहाँ से अब फॉर्मूला निकाल दो, थीटा टेन टू ज़ीरो हुआ तो साइन ज़ीरो बनेगा, तो साइन ज़ीरो कितना होगा डियर, पी परपेंडिकुलर कितना है, perpendicular A B upon, sorry A B upon A C है, तो ए बी की वैल्यू क्या होगी, ज़ीरो हो गई। ए सी की वैल्यू कुछ भी हो उसकी ओवरऑल वैल्यू ज़ीरो ही होगी, इसलिए साइन ज़ीरो ज़ीरो होता है। सिमिलरली कॉस ज़ीरो निकालता हूँ तो कॉस ज़ीरो होगा आपका बेस अपॉन हाइपोटेनियस, तो बेस कौन है, B C upon hypotenuse A C. अब देखो जब टेंड ज़ीरो की तरफ होगा तो ए सी और बी सी इक्वल हो जाएंगे, तो ए सी अपॉन ए सी बन जाएगा वन, इसलिए आपका टेन वन आया और साइन कॉस वन आता है। इसी तरह टेन भी निकाल सकते हो, सेक भी, सब निकाल सकते हो। क्लियर। तो साइन ज़ीरो कितना आया, ज़ीरो, और कॉस ज़ीरो वन आया। क्लियर। और सेम तरीके से, सेम तरीके से आप 90 डिग्री के लिए भी कर सकते हो, है ना, सेम तरीके से आप 90 डिग्री के लिए भी कर सकते हो। इसको मैं यहाँ पे ऐसा करूँ, हम्म, क्लियर, ठीक है। अब देखो 90 डिग्री के लिए करता हूँ, यहाँ पे क्या आएगा 90 डिग्री, मतलब यहाँ पे भी सेम बात यही होती है, थीटा टेंड टू 90 डिग्री, 90 डिग्री बनता नहीं है बेटा, 90 डिग्री की तरफ टेंड होता है, ठीक है। तो इस केस में क्या होगा, इस केस में सपोज मैं एक लाइन बनाता हूँ, यहाँ से यहाँ तक है, ठीक है। इस केस में ये लाइन इधर मूव करेगी, 90 बनाना है, देखो अभी ये कुछ है, सपोज ये सत, अ, 30 है, अब ऐसे लाऊंगा तो बढ़ गया एंगल, देखो ये एंगल बढ़ गया, ये इधर लाया तो और बढ़ा और बढ़ा और बढ़ा, देखो ये, ये सपोज 30 होगा तो ये 30 से ज़्यादा होगा, इतनी बात समझ में आ रही होगी आपको। फिर और बढ़ेगा और बढ़ेगा और बढ़ेगा और बढ़ेगा, ये यहाँ पे आएगा। तो इस बार कोइंसाइड किससे होगी, ए सी, ये मतलब ये वाली लाइन ऐसे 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 होती जाएगी तो एंगल बढ़ता जाएगा, ये थीटा बढ़ता जाएगा। मतलब आप सपोज अभी आपके पास ये लाइन है, है ना, अभी यहाँ पे बनाऊंगा, सॉरी अभी यहाँ पे लाइन बनाता हूँ सपोज एक, तो ये जो थीटा होगा ये इस पुराने से ज़्यादा होगा, फिर ये थीटा होगा, ये थीटा इससे भी ज़्यादा होगा, तो ये थीटा बढ़ता जाएगा। जब थीटा डिग्री 90 की तरफ टेंड करेगा तो इस बार एसी जो है वो कोइंसाइड हो जाएगी विथ ए बी, क्लियर। अब वो सेम तरीका वही वापस, अब साइन थीटा यानी साइन 90 कितना हो जाएगा बेटा, 90 हो जाएगा आपका ए सी ए बी। अच्छा यहाँ से रिजल्ट और लिख सकते हो, coincide with A C A B, मतलब A C equal to A B हो जाएगा, और इस केस में ये पॉइंट सी बी पे आ जाएगा, मतलब B C equal to zero हो जाएगा इस केस में। तो आपका साइन 90 निकालना है आपको, तो इक्वल टू हो जाएगा A B upon A C. अब ए बी और ए सी तो इक्वल ही है, तो ए सी अपॉन ए सी तो कट जाएगा, तो 1 आ जाएगा, टेन नाइन साइन नाइन्टी वन होता है। सिमिलरली कॉस 90 निकालने बैठोगे तो वो बेस होता है B C upon hypotenuse A C, इस बार बी सी जीरो हो गया तो आपका ए सी तो ज़ीरो, तो टेन, मतलब साइन 90 आपका 1 होता है, कॉस 90 ज़ीरो होता है, तो ये इसी से प्रूव होता है। तो ऐसे ही मतलब एक्चुअल में क्या होता है, ज़ीरो और थर्टी, अ, नाइन्टी डिग्री कभी होता नहीं है, बट वो टेंड करता है कि 90 डिग्री की तरफ टेंड होगा या फिर 0 डिग्री की तरफ टेंड होगा। क्लियर। तो होप आज का लेक्चर आपको पसंद आया होगा, ठीक है। आज अपन इतना ही करेंगे, मतलब अच्छे खासे प्रूफ्स देख लिए, किस किस को क्या जो मतलब प्रूफ्स थे, 0, 30, अ, 45, 60, 90 डिग्री। जनरली आपको 30, 60 या 45 का एग्जाम में पूछा जाता है, बाकी नहीं पूछे जाते। क्लियर। तो होप आज का लेक्चर आपको पसंद आया होगा, ठीक है। तो मिलते हैं अपन नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you so much.